Hello everyone, this is the video for class 8, chapter number 8, Health and Hygiene Part 4. पिछले तीन पार्ट्स आपको क्लास 8 की बायोलॉजी की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। लास्ट पार्ट में मैंने आपको चेक पॉइंट 2 के सॉल्यूशंस नहीं बताए थे और आपसे कमेंट सेक्शन में कमेंट करने को बोला था। होप आपने कमेंट्स के साथ सभी आंसर्स दे दिए होंगे। हम इस वीडियो में आगे की चीज़ें डिस्क, डिस्कस करने वाले हैं, तो उससे पहले हम चेक पॉइंट 2 भी डिस्कस कर लेते हैं। म्यूकस जो नोज़ से सिक्रीट होता है उसका फंक्शन क्या है आपको पता है। जो म्यूकस है वो क्या करता है, डस्ट को ट्रैप करता है और एयरवेज को मॉइस्चर करता है। एंटीबॉडीज़ किससे बनती हैं, वैक्सीन से बनती हैं। बीसीजी का फुल फॉर्म क्या है, so it is written here, आप लिख सकते हो bacillus of Calmette Guerin, that is the full form of BCG. Then tox toxoids क्या होते हैं, they are actually the tox they are prepared from toxins. तो आप जस्ट अ सेकेंड, यहाँ पे देखिए दिया हुआ है इसका भी answer. Toxoids are prepared from toxins which are made harmless by treating them with the formaldehydes. तो आप यहाँ पे इसको लिख सकते हो। आगे बढ़ते हैं, ये हमारे इस चैप्टर की लास्ट वीडियो होगी एक्सप्लेनेशन की, एंड फिफ्थ वीडियो में आ, मैं आपको इसका टेस्ट योरसेल्फ का सोल्यूशन प्रोवाइड कर दूंगी। तो आज का हमारा टॉपिक है, जस्ट अ सेकेंड, <clears throat> आज का हमारा टॉपिक है bad social bad habits leads to the ill health social diseases. मतलब बुरी आदतें जिसकी वजह से हमारी सेहत ख़राब होती है वो क्या है, अल्कोहल पीना, टोबैको खाना, स्मोकिंग करना और ड्रग्स लेना, ये सभी हमारी सेहत के लिए क्या है, नुकसानदेह हैं। They are addictive and habit forming. ये कैसे होते हैं, इससे आपकी आदत लग जाती है, मतलब आपको लत लग जाती है और वो आपकी हैबिट में आ जाता है उस पर्टिकुलर ड्रग को या जो आप भी चीज़ ले रहे हो, चाहे वो स्मोकिंग हो चाहे वो अल्कोहल हो, आप उसके एडिक्टेड हो जाते हो। Their prolong and excessive use lead to the serious diseases. और अगर ये लंबे समय तक के यूज़ करा जाता है तो उससे काफ़ी सीरियस बीमारियां हो जाती हैं। सबसे पहले अल्कोहल की बात करेंगे, शराब। Taking alcohol affect the mental and physical process of the body. जो लोग शराब पीते हैं उनका दिमागी और शारीरिक दोनों जो प्रोसेसेस हैं उस पर असर पड़ता है। It may cause damage to the nervous system. शराब पीने की वजह से जो आपका नर्वस सिस्टम है वो भी ख़राब हो सकता है। Taking excess of alcohol for a long time cause liver liver damage. और अगर बहुत समय तक के अल्कोहल कंज्यूम किया जाता है तो उससे क्या होता है, लिवर क्या है, ख़राब हो जाता है। It's leads to slow response, reduce self control, Impair, uh, impairs judgment and cause disorientation. इसकी वजह से क्या होता है, ऑब्वियसली जब आपका नर्वस सिस्टम ख़राब हो रहा है तो आपकी जो भी, uh, कोऑर्डिनेशन है बॉडी की वो क्या हो जाएगी, वो डिस्टर्ब हो जाएगी। Taking alcohol affects neuromuscular coordination of the body leading to accidents. और वही बात है कि ये आपका जो भी सेल्फ कंट्रोल है उसके साथ साथ बॉडी का कंट्रोल है उसको ख़राब कर देता है, जिसकी वजह से एक्सीडेंट्स क्या हो जाते हैं, बहुत आसान हो जाते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास टोबैको। तो टोबैको मतलब तंबाकू। Chewing of tobacco may cause oral cancer. जो टोबैको खाते हैं उनको माउथ कैंसर और भी तरह के कैंसर्स होने के चांसेस होते हैं। Smoking causes inflammation and irritation of the mucus lining of the nose, throat, trachea and lungs. और स्मोकिंग करने से क्या होता है कि जो नाक है, पूरा रेस्पिरेटरी ट्रैक की जो म्यूकस लाइनिंग है वो ख़राब हो जाती है, वो उसकी सेल्स ख़राब होने लगती हैं। It increases the risk of lung cancer, जिसकी वजह से लंग्स कैंसर होना, हार्ट अटैक होना, ब्लड प्रेशर बढ़ना एंड क्या होता है, ब्लड वेसल्स कैसी हो जाती हैं, उनकी वॉल्स थिक होने लगती है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स होती हैं अगर आप, अ, टोबैको खाते हो और स्मोकिंग करते हो। Even non smokers sitting with active smokers called passive, passive smokers. और यहाँ तक कि अगर आप सिर्फ स्मोकिंग का जो धुआँ है उसे इनहेल करते हो, मतलब आप स्मोकर नहीं हैं एंड आप उन लोगों के साथ रहते हो जो स्मोकिंग करते हैं, तो आप उस पैसिव स्मोकर में आ जाते हो and are prone to develop the such effect as seen in the active smokers. तो उनके अंदर भी वही बीमारियाँ हो सकती हैं जो, अ, एक्टिव स्मोकर्स में होती हैं, क्योंकि एक्चुअली में वो जो, अ, धुआँ है वो बहुत ज़्यादा क्या है, टॉक्सिक है। नारकोटिक ड्रग्स की बात करी जाए तो drugs which induce sleep, feeling of well being और फीलिंग ऑफ इलेशन और excitement are called narco narcotic drugs. मतलब एक ड्रग्स तो जो हम लोग मेडिसिन लेते हैं बीमारी की उनको भी ड्रग्स कहते हैं, लेकिन ऐसे ड्रग्स जिससे नींद आए, अच्छा महसूस हो, एक्साइटमेंट हो, ठीक है, इस तरह के जो ड्रग्स होते हैं उनको नारकोटिक ड्रग्स या फिर साइकोट्रॉपिक ड्रग्स कहते हैं। They influence the psychic activities, मतलब ये दिमाग को अफेक्ट करता है। दीज इंक्लूड ओपियम, मॉर्फिन, ये सभी नाम दिए हुए हैं ड्रग्स के, चरस, गांजा, हीरोइन, कोकीन, कैफीन, मरीजुआना। आगे क्लासेस में आप इलेवन ट्वेल्थ में काफ़ी डिटेल में पढ़ोगे इनके बारे में। तो ये ड्रग्स क्या करते हैं, इंसान का जो दिमागी कंट्रोल है उसको ख़त्म कर देते हैं, मतलब वो फिर अपने होश में नहीं रहता, वो अपने कंट्रोल में नहीं रहता है पर्सन। हार्मफुल इफेक्ट्स क्या हैं? Serious damage to the nervous system, nervous system ख़राब होगा। Adverse effect on respiratory and circulatory system, respiratory and circulatory system पे फ़र्क पड़ेगा, बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। Increase chances of heart attack and मतलब दिल का रुक जाना, हार्ट अटैक आना। हेलुसिनेशन एंड Illusion which affect the vision and hearing. और आप क्या करते हो, हैलुसिनेशन का मतलब क्या है कि क्योंकि जो लोग ड्रग्स लेते हैं उनको कुछ समझ में नहीं आता, उनको सब सारी चीज़ें घूमती हुई नज़र आती हैं, हर चीज़ें कुछ और नज़र आती हैं, तो इल्यूजन हो रहा होता है, हैलुसिनेशन हो रहा होता है, तो उससे क्या होता है इनडायरेक्टली विजन और हियरिंग पे असर पड़ता है। ठीक है, तो ये हो गया इन सारी चीज़ों के बारे में, ड्रग्स, अल्कोहल एंड स्मोकिंग के बारे में। अब हम बात करेंगे फर्स्ट एड की। अगर किसी कंडीशन में कुछ प्रॉब्लम हो जाती है तो सबसे पहले आपको क्या करना है। First aid is the immediate care given to a person in a medical emergency. मतलब कोई मेडिकल इमरजेंसी है, किसी को चक्कर आ गया, किसी को चोट लग गई, तो सबसे पहले आपको उसके साथ उसको क्या करना है बिफोर ही और she is taken to the doctor या हॉस्पिटल। मतलब हॉस्पिटल ले जाने से पहले पहले आपको जिन चीज़ों का ख्याल रखना है उसको हम कहते हैं first aid. In case of accident, heart attack, cut, snake bite, burn और एटसेट्रा। मतलब इन सारी चीज़ों में अगर कुछ होता है तो पहले आप कुछ करोगे, मतलब फर्स्ट एड दोगे, फिर ही उसको हॉस्पिटल ले जाया जा सकता है। फिर क्या है, first aid in cut and bleeding. अगर कहीं पे आपको कट हो गया, खून बह रहा है, तो उस केस में आप क्या करेंगे, कट और abrasion in the skin leads to bleeding. मतलब अगर कहीं पे भी कोई ज़ख्म होता है, कट लगता है, तो उससे खून बहने लगता है, ब्लीडिंग होने लगती है। Minor bleeding usually stop on its own and can be control by applying pressure. मतलब अगर छोटा मोटा कट होता है तो वो ब्लीडिंग अपने आप ही रुक जाती है। अगर आपको कहीं पे चोट लगी है, आप उसको जहाँ पे भी चोट है उसको प्रेस करके रखोगे तो वो क्या होगा, जल्दी से फिर हीलिंग हो जाएगी और ब्लीडिंग रुक जाएगी। In case of severe bleeding, अगर बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है, make the victim to lie still till an ambulance arrive. तो आपको क्या करना है, जिसके चोट लगी है उस, उस पर्सन को आ, मतलब स्टिल स्टेशनरी पोजीशन में उसको लिटा देना है, इस तरह से कि उसकी बॉडी से ज़्यादा खून बाहर ना ब्लीड आउट हो जाए। If wound is in the arm और leg and there is no bone fracture, raise the injured injured part above the level. अगर हाथ में या पैर में चोट लग गया, कट लग गया और खून बह रहा है, तो फॉर एग्जांपल कोई भी बॉडी का पार्ट है उसको ऊपर इसलिए किया जाता है कि ब्लड तेज़ी से बहे ना, ब्लड का जो फ्लो है वो रुके, तो ब्लीडिंग को कंट्रोल किया जा सके। तो अगर उसको फ्रैक्चर नहीं है तो उस केस में आपको क्या करना है, हाथ और पैर को उस उसको अबव द हार्ट जो है हार्ट के ऊपर ऊंचा रखना है। एंड वॉश द वुंड, और वुंड जो है उसको धोएं पानी से, एंटीसेप्टिक क्रीम लगा सकते हैं और ड्राई कपड़े से उसकी ड्रेसिंग भी कर सकते हैं और टाइटली बैंडेज भी कर सकते हैं। तो ये चोट लगने के केस में है। First aid in sting and animal bite, अगर आपको कोई कीड़ा काट लेता है या कोई एनिमल काट लेता है तो आपको क्या करना है।
Wash the area with soap and water. जब किसी जानवर ने या कीड़े ने काटा है तो सोप और वाटर से आप उस पर्टिकुलर एरिया को धोगे। And cover the wound with a gauze dressing, और इसकी जो ड्रेसिंग आती है उससे क्या करोगे, पट्टी कर लोगे, ठीक है। अगर मधुमक्खी या वैप्स ने काटा है तो सबसे पहले तो आपको जो उसका डंक है, स्टिंग है, उसको हटाना होगा, वुंड को धोना होगा एंड फिर लाइम वाटर या अमोनिया आप अप्लाई कर सकते हो। Ice cubes, cold water apply कर सकते हैं स्वेलिंग के लिए। एंड कुछ एंटी हिस्टामाइन क्रीम्स, क्योंकि वो एंटी एलर्जिक होती हैं, वो लगा सकते हैं। अगर डॉग काटता है तो keep the animal under observation, clean वो जो एनिमल है फिर उसको भी ऑब्जर्वेशन में आपको रखना होता है। Clean the wound with antiseptic soap, ठीक है, एंटीसेप्टिक सोप से धोइए ल्यूकवार्म वाटर से और डॉक्टर को दिखाइए, फिर उसके इंजेक्शन्स लगते हैं। स्नेक बाइट, अगर स्नेक ने काटा और वो जहरीला सांप था तो सबसे पहले तो जो जिसको से काटा है उसको लिटा देना चाहिए and do not allow him to move और रन, वो चले ना ताकि उसका जो जहर है वो खून में इतनी तेज़ी से ना मिल पाए। Place the bitten part below the level of the heart, वही करना है कि जहाँ पे काटा है इस चीज़ का ध्यान रखिए कि वो हिस्सा दिल से नीचे रहे, ठीक है। Tie a band of cloth at the joint next to the point of bite, जहाँ पे काटा है उसके थोड़ा ऊपर क्या करो, कस के कपड़ा बांधो ताकि ब्लड सर्कुलेशन रुक जाए। And another band between the heart and the wound, और एक और कहाँ पे लगाना है, दिल और वुंड के बीच में, ताकि दोनों तरफ से ब्लड क्या करे, सर्कुलेट होके दिल तक के पूरी बॉडी में ना पहुंच जाए। Wash the wound with soap and water, take medicine as as early और पॉसिबल। फिर क्या करना है, उसको धोना है जहाँ पे काटा है और फिर एज सून एज पॉसिबल आपको उसके दवा लेनी है। अगर जल जाता है कोई तो उस केस में क्या करना है, तीन डिग्री होता है, first degree, second degree and third degree. First degree मतलब जब वो ऊपर ही ऊपर हल्का सा जलते हैं, टॉप ऑफ द स्किन जो होती है लेयर, उसी पे ही खाली असर होता है। सेकेंड डिग्री, इसमें क्या होता है, स्किन के अंदर तक के चला जाता है जिसमें छाले पड़ने लगते हैं। थर्ड डिग्री एकदम अंदर स्किन में चल जाता है और पूरी जो स्किन है पूरी तरह से ख़राब हो जाती है। तो अगर फर्स्ट और सेकेंड डिग्री बर्न है तो फ़ौरन क्या करो, जहाँ पे भी जला है उसको ठंडे पानी से, खूब ठंडे पानी से धोइए। आइस क्यूब्स लगा सकते हैं ताकि जो जलन हो रही है वो ना हो। एंड ब्लिस्टर्स मतलब जो पानी के बुलबुले बन जाते हैं, स्किन में छाले पड़ जाते हैं, उससे बच सके। Blot the affected area and apply हल्दी पाउडर और मेहंदी। तो आप वहाँ पे क्या कर सकते हो, हल्दी लगा सकते हो और मेहंदी लगा सकते हो। अप्लाई अ सूदिंग क्रीम, और बहुत सारी क्रीम्स आती हैं जले वाली, बर्नॉल्स वगैरह, वो ठंडा इफेक्ट देती हैं, उन क्रीम्स को लगा सकते हो। अगर थर्ड डिग्री बर्न है, बहुत ज़्यादा जला हुआ है, तो उस पर पानी फिर नहीं यूज़ किया जाता क्योंकि उसमें एकदम खाल जल जाती है, अंदर से गोश्त दिखने लगता है। अप्लाई बर्नल और सम अदर ऑइंटमेंट जो बरनॉल है और उसके अलावा जो ऑर्नामेंट होते हैं वो लगाए जाते हैं। Wrap the wound with a clean sheet, एक साफ़ कपड़े से उसको ढक लें। And rush to the doctor, rush to the doctor और burn department of the hospital, और फ़ौरन डॉक्टर को दिखाएं। केमिकल बर्न्स मतलब आप किसी केमिकल से अगर जल जाते हो तो उसको खूब ज़्यादा पानी से खूब देर तक के धोते रहो, दस मिनट तक के। एंड uh, कोई भी क्लोथ है उसको वहाँ पर से हटा दो। And cover the bin burn with sterile dressing, और जो ड्रेसिंग्स होती हैं मेडिकेटेड उनसे ही उसको कवर करिए। प्रिकॉशंस क्या लेना है वाइल ट्रीटिंग बर्न्स, मतलब जब आप जल जाते हो तो कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। Cloth stuck to the wound should not be pulled away, मतलब अगर कहीं पे ज़ख्म है और वहीं पे कपड़ा है तो कपड़े को खींचना नहीं है कि चोट और ज़्यादा हो जाए या जल जो जला हुआ है वो और ख़राब हो जाए। Do not burst और पंचर द ब्लिस्टर्स, जो जैसे छाले पड़ जाते हैं उसको उसको फोड़ना नहीं है उन छालों को। Do not apply petroleum ointment, और जैसे जनरली वैसलीन जो होती है उसको आपको नहीं लगाना है, या बटर या किसी ग्रीजी सब्सटेंस को बर्न एरिया में कभी नहीं लगाते हैं वैसलीन या किसी भी तरह की इस तरह की कोई cream. In case of acid और alkali burn wash the affected area with water, और अगर केमिकल से बर्निंग है तो उसको क्या करना है, आपको पानी से धोना है। अब अगर फ्रैक्चर हो जाता है, गिर जाते हैं, हड्डी टूट जाती है तो क्या करना है, in case of fracture make the victim lie down comfortably and do not allow him her to move the injured part, मतलब जहाँ पे उसको चोट लगी है उसको लिटा दो, वो फिर उसको मूव नहीं करेगा उस हिस्से को। Loosen the cloth from the affected area, जहाँ पे चोट लगी है वहाँ पर के कपड़े ढीले कर दिए। If the fracture part is arm, अगर हाथ में लगी हुई है put it in a sling, sling मतलब इस तरह का जो पाउच बना लो ताकि हाथ मूव ना करे। And in case of the fracture lung support it with a splint, ठीक है, इस तरह से मतलब दो चौड़े चौड़े पटरे लगा के उसको बांध दो ताकि उसको सपोर्ट मिले। फिर first aid in sudden unconsciousness, मतलब कोई एकदम से बेहोश हो जाता है तब आपको क्या करना है। ले द पर्सन, सबसे पहले उसको लिटा दो। लूजन द क्लोथ्स, उसके जो कपड़े हैं उसको ढीला करो। And let the fresh air come in, उसको हवा आने दो। Let the person release but do not leave him unattended, मतलब उसको रिलैक्स रहने दो, आ, उसको स्पेस दो, एयर आने दो, लेकिन उसको अनअटेंडेड भी मत छोड़ो, मतलब उससे पूछो भी बाद में, आस पास रहो लेकिन बहुत ज़्यादा उसको घेरो मत। First aid when an object fall in eye, अगर आंखों में कुछ चला जाता है तो क्या करना है, सबसे पहले डू नॉट रब। सारे बच्चे क्या करते हैं, आंखें घिसने लगते हैं, तो आपको आंखों को घिसना नहीं है। Wash gently with clean water, ठंडे पानी से उसको धोइए, साफ पानी से, आंखों में छींटे मारिए। Sprinkling it into the eye, do not put any eye drop without prescription of the doctor, और डॉक्टर की सलाह के बगैर कोई भी दवा आंखों में नहीं डालनी है।
First aid in case of swallowing poison, अगर पॉइजन खा लेते हैं तो नमक और पानी खोल करके खूब पिलाइए, खूब पिलाइए, और जब तक कि उसको उल्टी ना हो जाए फर्स्ट केस, फर्स्ट पॉइजन के केस में। Chewing of dash and chewing of dash may cause dash cancer. तो chewing of tobacco may cause oral cancer. That should be supported with a splint. Leg fracture should be supported with a splint. Dash are formed in second degree burn, blisters. Dash cream is used in case of wasps and bee sting. Antihistamine creams are used. So students, हमारा ये चैप्टर हो गया है कंप्लीट। उम्मीद है सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अगर कहीं पे कोई चीज़ नहीं समझ में आई है then you are free to ask me any question any time. Next part, part 5 में मैं आपको टेस्ट योरसेल्फ के जितने भी क्वेश्चंस हैं उसके सॉल्यूशंस प्रोवाइड कर दूंगी। So thank you everyone for watching the video and supporting me so much, and keep sharing the videos with your friends, with your families as much as possible. And जो बच्चे भी क्लास 8 से जुड़े हुए हैं वो अगले साल मुझसे जुड़े रहेंगे, क्योंकि मैं आपका जो क्लास 9 की वीडियोस हैं वो भी अपलोड करती हूँ। So you can watch those videos also. Thank you everyone, have a great day.